जो है इस बार की जो वैकेंसीज आएगी अक्टूबर मंथ तक आने की उम्मीद है, ठीक है, अक्टूबर मंथ में आने की उम्मीद है। उसका एग्ज़ाम जो होगा दिसंबर तक होना है, ठीक है, ऐसा अनुमान है। और उसी के अकॉर्डिंग यहाँ पे चीज़ें होंगी। और इंपॉर्टेंट है कि भाई ठीक है, अब इसमें पीआरटी होता है, प्राइमरी टीचर होते हैं, post graduate post graduate teacher होते हैं, ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर की जो होती है बहाली होती है, म्यूजिक टीचर होते हैं, लाइब्रेरियन होते हैं, बहुत सारे वैकेंसीज इसमें आते हैं, है ना। तो बारी बारी से सभी के सिलेबस, सभी चीज़ के सिलेबस के बारे में यहाँ पे बात करेंगे, ताकि जो भी आप फॉर्म फिल करते हैं उसके बारे में सटीक जानकारी होनी चाहिए। अब देखिए कि हुआ क्या है, इस वीडियो को बनाने के पीछे बहुत सारे कैंडिडेट का मैसेज आया ये कि क्या मैं ग्रेजुएशन पास हूँ तो क्या मैं अप्लाई कर सकता हूँ। पहला चीज़, मेरे पास बीएड है पर सी टेट की सी टेट मैं क्वालिफाई नहीं हूँ। बहुत लोगों ने बताया कि बहुत लोगों ने बोला कि भाई मैं मेरे पास बीएड की डिग्री है पर सी टेट क्वालिफाई हूँ। किसी ने बताया कि भाई मैं पेपर वन सी टेट क्वालिफाई किया, टू नहीं है मेरे पास। तो बहुत सारा ऐसा ऐसी चीज़ है जो इस वीडियो में क्लियर होंगे। आइए, पहला चीज़ यहाँ पे देखिएगा, आपको तीन बात पर फोकस करना है। अगर आप पीआरटी के फॉर्म भरते हैं तो तीन से चार बात आपको ध्यान रखना। पहला, सबसे पहले देखिए इसका एज, एज होता है यहाँ पे तीस वर्ष, ठीक है। मैक्सिमम जो एज होता है थर्टी ईयर्स होता है। टीजीटी के लिए थर्टी फाइव होता है और पीजीटी के लिए फोर्टी होता है। तो हम बात किसका कर रहे हैं, पीजीटी का। तो पीजीटी के लिए थर्टी ईयर्स आपका मैक्सिमम ईयर्स होना चाहिए, पहला चीज़। दूसरा चीज़ यहाँ पे देख रहे हैं कि पहला नंबर ए है, यहाँ पे बी है, सी है, डी है। ये चार जो है यहाँ पे आपको विकल्प दिए गए, इन चारों विकल्प में से कोई एक में आप इस क्राइटेरिया को फुलफिल करते होंगे तब, ठीक है। पहला क्राइटेरिया में कहा गया कि आपका जो सीनियर सेकेंडरी या इसके इक्विवेलेंट कोई अगर आपने पढ़ाई कर रखा है जिसमें कि फिफ्टी परसेंट मार्क्स हो, ठीक है, और पास कर और भी उसे पास कर लिए हो, है ना। इसमें साफ तौर पे लिखा गया सीनियर सेकेंडरी और its equivalent with at least fifty percent marks and passed. पहले तो होना चाहिए कि ये चीज़ होना चाहिए आप सीनियर सेकेंडरी हो, फिफ्टी परसेंट मार्क्स से पास हो, या या appearing in final year of two year, ठीक है, appearing in final year of two year diploma in elementary education, है ना, मीन्स कि डी एल एड, है ना, डी एल एड की इसमें आपसे डिग्री मांगा गया है, है ना। फर्स्ट वाले में क्या मांगा गया आपका, ये फर्स्ट वाले में आपका डी एल एड की डिग्री मांगी गई है, है ना, इसमें डी एल एड की डिग्री मांगी गई है। अगर जिनके पास डी एल एड की डिग्री है प्लस सीनियर सेकेंडरी का क्वालिफिकेशन है, इस फॉर्म को फिल कर पाएंगे। ठीक है, अगर जिनके पास नहीं है ये चीज़ तो सीनियर सेकेंडरी का होना चाहिए, फिफ्टी परसेंट मार्क्स होने चाहिए। और अपीयरिंग की बात अगर की जाए तो appearing in final year four year bachelor of elementary education means कि यहाँ पे बी एल एड, ठीक है, बी एल एड की बात किया गया है। अगर आपके पास डी एड की डिग्री नहीं है, ठीक है, बी एल एड की डिग्री है, अप्लाई कर दें। नहीं ये भी नहीं है तो सी में आइए, फिर से सीनियर सेकेंडरी की बात होती है, तो हर बार सीनियर सेकेंडरी की बात हो तो senior secondary D El Ed वाले अप्लाई कर सकते हैं, बी एड वाले अप्लाई कर सकते हैं, या फिर appearing final year two years diploma in education, diploma in education means कि यहाँ पे और स्पेशल एजुकेशन जिसकी बात की गई है, डी एड की बात की गई है ना। तो बी बी एल एड हो गया, डी एल एड हो गया, डी एड हो गया, इन सारे कोर्सेज में आप अगर किसी एक में भी फुलफिल करते हैं आप एलिजिबल हैं। फिर आपसे ये भी बोला गया है, देख लीजिए, ग्रेजुएशन अगर आपका है, बहुत सारे कैंडिडेट ने बोला भी कि भाई सर हमने बी सी किया तो क्या मैं अप्लाई कर सकता हूँ, क्या ग्रेजुएशन में पास हूँ तो अप्लाई कर सकता हूँ। तो देखिए ग्रेजुएशन वाले भी ध्यान दीजिएगा, ग्रेजुएशन है कम से कम पचास परसेंट मार्क्स आपके होने चाहिए, फिफ्टी परसेंट ग्रेजुएशन में मार्क्स होने चाहिए, है ना। और यहाँ पे एक चीज़ और बोला गया एंड दो चीज़, ग्रेजुएशन तो होने चाहिए फिफ्टीन परसेंट प्लस बी एड की डिग्री होनी चाहिए। तो कुल मिलाकर यहाँ पे एक चीज़ और नोट करने वाली बात है कि बी एड की डिग्री होना चाहिए, है ना, डी एल एड की डिग्री होनी चाहिए, डी एड की डिग्री होनी चाहिए और बी एड की डिग्री होनी चाहिए। इन चार में से कोई एक डिग्री है तो पहला थर्टी ईयर्स एज होना चाहिए। इन चार में से कोई भी अगर आपके पास सर्टिफिकेट है इसका तब अप्लाई कर सकते हैं। दूसरा, पहला महत्वपूर्ण चीज़ हो गया। दूसरा इसमें एक चीज़ और होना चाहिए भाई, should pass central teacher eligibility test paper one. PRT के फॉर्म भर रहे हैं, है ना, पीआरटी के फॉर्म भर रहे हैं, तो जब पीआरटी का फॉर्म आप भर रहे हैं प्राइमरी टीचर के लिए तो अनिवार्य क्या भाई, नोट कर लीजिएगा, सीटेट का पेपर वन आपका क्लियर होना चाहिए, जो कि कंडक्ट करा था सीबीएसई, जो कि हर साल होता है। अभी अभी जो इसका तो आखिरी तारीख था तीस तारीख तक सीटेट का फॉर्म भराना था, तीस सितंबर तक। उसके पहले भी साल में दो बार निकलता है, तो एक बार का तो एग्ज़ाम हो चुका है, इस बार दिसंबर में पेपर होना है। अगर जिन्होंने अप्लाई किया वो इस उनका भी सेम जो यहाँ पे एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया वो सेम उसमें भी रहता है ना। चलिए अब तीसरा बात ये कहा कि competence to teach through Hindi and English medium, समझिएगा यहाँ पे प्रोफिशिएंसी की बात की, अगर आप टीचर बनते तो आपको ये दोनों मीडियम में पढ़ाने का पढ़ाने की ये कला आनी चाहिए, उसमें प्रोफिशिएंसी होनी चाहिए कि आप पढ़ा सकते हैं, ठीक है। बात कहा गया कि डिज़ायरेबल कंप्यूटर क्वालिफिकेशन, ठीक है, अगर आपके पास कंप्यूटर एप्लीकेशन की अगर सर्टिफिकेट है तो ठीक है, नहीं है तो भी चलेगा, डिज़ायरेबल है, एक ज़रूरी नहीं है, अगर है तो अच्छी बात है, है ना। तो जो जो भी कैंडिडेट पीआरटी के फॉर्म भरेंगे केवीएस के लिए, के वी एस के लिए जो भी फॉर्म भरेंगे पी आर टी वाले सुन लीजिए, मैं टी जी टी पर भी वीडियो बनाऊंगा। बाकी जो है अभी तो मैं पी आर टी पे बनाया हूँ, टी जी टी पे मैं बनाऊंगा, है ना। उसके बाद यहाँ पे देख लीजिए पी जी टी पे भी मैं बनाऊंगा। सभी सभी पर्टिकुलर जो भी है उस सभी पर्टिकुलर पे गहराई से एक एक डीप एनालिसिस करके मैं वीडियो बना दूंगा, ताकि आप लोग को कोई भी इसमें डाउट ना रहे। चलो अब आपके पास इन सारी चीज़ का क्राइटेरिया फुलफिल होता है। अब क्या करना भाई, अब ये करना है। अब आ रही है सी टेट की, बी एड की डिग्री है, डी एल एड की डिग्री है, बी एल एड की डिग्री है, डी एड की डिग्री है, किसी एक की भी डिग्री होने के बाद आपके सी टेट होना चाहिए। तो देखिए सी टेट में क्या होता है भाई, सी टेट जो एग्जाम के यहाँ पे पैटर्न जरा सुनिएगा पहले क्या लिखा गया कि Central Board of Secondary Education C B S E conduct Central Teacher Eligibility Test for a person to be eligible for appointment as a teacher for class one to eight, है ना। क्या लिखा गया, वन टू एट के लिए। अब यहाँ पे नीचे डिटेल्स में आते हैं तो देखिए पेपर वन, इसमें दो तरह का पेपर होता है, paper one paper two. Paper one में क्या होते हैं, इसमें होता है कि वन टू फाइव, है ना, इसमें वन टू फाइव के लिए होता है। और पेपर टू में will be for a person who intends to be a teacher for class six to ten, इसमें आप छठा से आठवां के लिए टीचर बनिएगा और पेपर वन अगर देते हैं तो आप एक से पाँचवा के लिए टीचर बनिएगा, है ना। यहाँ पे एक चीज़ और लिखा है कि all question CTET test will be multiple choice M C Qs, each carry one marks with four alternative, one answer will be correct, there will be no negative marking. यहाँ पे मेंशन किया गया, ध्यान रखिएगा। यहाँ पे क्या मेंशन किया गया है, नो नेगेटिव मार्किंग, मीन्स की नो नेगेटिव मार्किंग, मतलब कोई भी यहाँ पे नेगेटिव मार्क्स नहीं है, ठीक है। अब यहाँ पे आइए, यहाँ पे एक चीज नोट में पर क्या लिखा है, a person who intends to be a teacher for both level class one to five and class six to eight will have to appear in both paper. अब जो लोग वन टू फाइव में भी जाना चाहते हैं या सिक्स टू एट के लिए अप्लाई करना चाहते हैं, आप पेपर वन भी भरो पेपर टू भी भरो, कोई दिक्कत है, आप दोनों पेपर निकाल के आप दोनों के लिए एलिजिबल है, ठीक है। पेपर वन में क्या होता है भाई, पेपर वन देखिए two and half hour means कि अढ़ाई घंटे का पेपर होता है। और यहाँ पे देख लीजिए क्या क्या पूछा जाता है। यहाँ पे सी डी पी से क्वेश्चन तीस क्वेश्चन आते हैं तीस मार्क्स के लिए, है ना। लैंग्वेज वन में तीस क्वेश्चन तीस मार्क्स के लिए, लैंग्वेज टू तीस क्वेश्चन तीस मार्क्स के लिए, मैथमेटिक्स तीस क्वेश्चन तीस मार्क्स के लिए, और ई वी एस जो कि तीस क्वेश्चन तीस तीस इन्वायरमेंटल जो स्टडी होते हैं वो आते हैं तीस क्वेश्चन तीस मार्क्स के लिए। कुल डेढ़ सौ क्वेश्चन है ना, कुल यहाँ पे वन फिफ्टी क्वेश्चन होते हैं वन फिफ्टी मार्क्स के लिए, है ना। लैंग्वेज वन लैंग्वेज टू में हिंदी है और यहाँ पे इंग्लिश है, ठीक है।
अब देखिए, अब सीटेट आप दिए, आपको कितना परसेंट मार्क्स लाना चाहिए जो कि आपका जो वो सर्टिफिकेट मिलता है वो वैल्यूएबल होगा, कहीं भी आप अप्लाई कर सकते हैं, चाहे वो प्राइवेट संस्थान में या फिर सरकारी संस्थान में। तो उसमें सबसे अच्छा ग्रेडिंग जो होना चाहिए वो सिक्सटी परसेंट से एबव अगर आपके मार्क्स हैं तो बहुत अच्छी बात है। अगर सिक्सटी परसेंट से कम है तो आपका जो सर्टिफिकेट का वैल्यू तो मिलेगा, पर परसेंटेज कम के कारण आपको प्रायोरिटी नहीं मिलेगी। तो आप दोबारा भी पेपर दे सकते हैं। ठीक है, आपने इस साल सीटेट दिया, इस बार साल में दो बार तो एक बार दिया, नहीं अच्छा स्कोर है, आप दोबारा भी सीटेट दे सकते हैं। ठीक है, आप दोबारा नहीं दोबारा दे सकते हैं, चार बार पाँच बार, जितना बार आपको मर्जी उतना बार आप दे सकते हैं। यहाँ पे लिखा गया मोर देन वन, एक से ज़्यादा बार भी आप अपेयर हो सकते हैं। अच्छा, इसकी वैलिडिटी कितनी साल होती है? सात साल तक। ठीक है, आपने एक बार अप्लाई किया, आपका उसमें हो गया, आपने रिजल्ट कर लिया, उसमें आपका सिक्सटी परसेंट एवं मार्क्स है, सात साल के लिए वैलिडिटी। आप अब उसके बाद कोई ज़रूरी नहीं कि आप एक बार सीटेट कर ली तो सात साल तक उसी सर्टिफिकेट पे आप हर बार फॉर्म भर सकते हैं। ठीक है, ध्यान रखिएगा, सात साल की वैलिडिटी मतलब एक बार अगर आपने इसको क्वालिफाई कर लिया तो सात साल तक आप इसके, इसके अकॉर्डिंग, ठीक है, इसके अनुसार आप इस फॉर्म को आप सात साल तक वैलिडिटी है, आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं सीटेट का अगर कहीं पे ज़रूरत है तो। ठीक, ये बात आ गई। अब इसके बाद होता है पेपर टू। पेपर टू क्या होता है? सिक्स टू एट के लिए होता है, ध्यान रखिएगा। इसमें भी कौन कौन सब्जेक्ट है? सेम सब्जेक्ट हैं, one fifty question one fifty marks के लिए होते हैं, है ना। सीटीपी होता है, language one, language two, English Hindi होते हैं, तीस क्वेश्चन तीस मार्क्स के लिए। अब यहाँ पे फोर्थ में आते हैं। फोर्थ में A for mathematics and science teacher के, जो मैथमेटिक्स और साइंस के टीचर हैं उनके लिए है, फॉर सोशल स्टडी और सोशल साइंस के लिए है, उनके लिए है, ठीक है। For any other teacher either A और बी के लिए यहाँ पे, ठीक है। इसमें भी सेम चीज़, कोई फ़र्क नहीं पड़ता, आपका साठ परसेंट इसमें हो, अभी मैंने बताया तो होना चाहिए, एक बार से अधिक बार अपेयर होते तब भी कोई बात नहीं है, आप रहिए सिक्सटी परसेंट एबव बहुत अच्छा माना जाएगा आपका ग्रेडिंग, सात साल की वैलिडिटी होती है। अब देखिए पीआरटी का असली यहाँ पे सिलेबस की बात करते हैं, ठीक है। कुछ सिलेबस में चेंजेस आया है, ठीक है, कुछ चेंजेस चेंजेस किया गया है, तो ऐसा नहीं चेंज हुआ है, लेकिन आपको जो बेसिक जो पैटर्न होगा ना, बेसिक तो आपको वही रहेंगे, बेसिक में कोई ख़ास बदलाव नहीं हुआ है। देखिए पार्ट वन क्या है भाई, इंग्लिश है, हिंदी है, ठीक है। इंग्लिश है, हिंदी दस क्वेश्चन दस मार्क्स के लिए, टोटल बीस मार्क्स के लिए होते हैं। और ये इंग्लिश हिंदी क्या होते हैं, जब वन टू एट क्लास, जो क्लास वन टू एट में आपने पढ़ा उसी लेवल का यहाँ पे क्वेश्चन देखने को मिलता है, ठीक है।
पार्ट टू में क्या आता है भाई, जीके होते हैं, करंट अफेयर्स होते हैं, दस क्वेश्चन होते हैं, दस मार्क्स के लिए होते हैं। रीजनिंग आते हैं दस मार्क्स के लिए, कंप्यूटर दस मार्क्स के लिए, पेडागॉजी से आपका ट्वेंटी मार्क्स के लिए, कुल यहाँ पे पचास मार्क्स ये हो गए, है ना। पार्ट थ्री में क्या क्या है, फिर से जीके है, फिर से वही मैथ। अब यहाँ पे मैथ पूछा गया कि मैथ भी क्या वही वही वन टू एट वाला मैथ, जनरल साइंस जो आपने कॉमन जनरल साइंस पढ़ा है वन टू एट टेंथ तक वही पूछा जाएगा। ईवीएस इन्वायरमेंटल साइंस जो होते हैं वो पूछे जाएंगे। यहाँ पे इंग्लिश हिंदी की बात मैं कर रहा हूँ, तो ये इंग्लिश हिंदी, ये वाले इंग्लिश हिंदी से डिफरेंस है। ये इंग्लिश पेडागॉजी और हिंदी पेडागॉजी होते हैं, जो कि आपके पढ़ाने का वो तरीका हो, तरीका है, उसमें क्या आपकी वो प्रोफिशिएंसी है उसका इसमें टेस्ट लिया जाता है। ये अस्सी मार्क्स के होते हैं, तो अस्सी और पाँच आठ पंच तेरह और दो पंद्रह, टोटल डेढ़ सौ क्वेश्चन हो गए, ठीक है। डेढ़ सौ क्वेश्चन डेढ़ सौ मार्क्स के लिए होते हैं, ठीक है। डेढ़ सौ क्वेश्चन डेढ़ सौ मार्क्स के लिए होते हैं, है ना। तो यहाँ पे सिलेबस भी आपको समझ में आ गया कि सिलेबस में क्या क्या पूछा जाता है, क्लियर। अब सिलेबस के बाद आते हैं कि भाई ठीक है, आपका रिटर्न होता है ना, फाइनल मेरिट बनता है कैसे भाई, रिटर्न और इंटरव्यू से, रिटर्न और इंटरव्यू से। तो रिटर्न की बात यहाँ पे करें तो 150 का होता है रिटर्न। 150 में देखिए अगर हम बात करें, ये प्रीवियस जो एग्ज़ाम हुआ था उसका है, ठीक है, प्रीवियस ईयर का जो कट ऑफ है, cut off marks of short listed candidate for interview, interview के लिए यहाँ पे फाइनल मेरिट नहीं बना है, है ना, ये आपका डेढ़ सौ में से ये है। फाइनल जो बनता है आपका इंटरव्यू जो होता है साठ मार्क्स का इंटरव्यू होता है। तो कुल मिलाकर इसका जो वेटेज होता है रिटर्न का 150 में 85 रेशियो का और 15 रेशियो का ये वेटेज बनता है इंटरव्यू मिलाकर, तब जाके फाइनल मेरिट मेरिट लिस्ट बनता है। तो अगर यहाँ पे देख सकते हैं, अगर प्रीवियस कट ऑफ की बात हम करें तो डेढ़ सौ में कितना गया था जनरल कैटेगरी का 95, ओबीसी का 94, एससी का 88, एसटी का 90, 79 और ओएच कैटेगरी का 83, वीएच कैटेगरी का 70 गया था, ठीक है। तो यहाँ पे डेढ़ सौ में आपको ये एक पहले करना होगा, दूसरा साठ मार्क्स का इंटरव्यू, उसमें आपको लाने होंगे मार्क्स, और वेटेज किस प्रकार का होगा, 85 रेशियो 15 के वेटेज में होगा, है ना। अब इसमें जो एक और वेटेज बनता है वो है साठ, पच्चीस और पंद्रह का वेटेज बनता है। इसमें ये रिटर्न का हो जाता है, ये आपका जो होता है परफॉर्मेंस टेस्ट का हो जाता है, परफॉर्मेंस टेस्ट का, और ये आपका इंटरव्यू का हो जाता है ना। तो इस तरह से वेटेज बनते हैं। तो कुल मिलाकर आपको पहले तो आपको जो है इसका जो रिटर्न क्वालिफाई करना होगा। रिटर्न जो होता है भाई, यहाँ पर रिटर्न की अगर हम बात करें, रिटर्न ऑफलाइन होता है ना, ऑफलाइन होते हैं। रिटर्न क्या होते हैं, ऑफलाइन होते हैं, ऑनलाइन नहीं होते हैं, क्लियर।
तो एक बार मैं फिर से बता दूँ, यहाँ पर रिटर्न की बात मैं कर रहा था, रिटर्न क्या होता है, ऑफलाइन होगा, है ना। बहुत सारे कैंडिडेट पूछ भी रहे थे भाई कि ऑनलाइन होता है कि ऑफलाइन होता है, तो ये ऑफलाइन होता है पेपर, क्लियर। तो I hope कि यहाँ पे चीज़ें आपको समझ में आ गई होगी, कुछ खास नहीं था। बारी बारी से सभी सिलेबस को एक एक करके अगर आप देखेंगे, जैसे P R T, P G T, T G T की अगर बारी बारी से देखेंगे तो चीज़ें आसानी से समझ में आएगी। तो ये पी आर टी पे मैंने वीडियो बनाया था, वीडियो बनाया हूँ ताकि पी आर टी जो प्राइमरी टीचर वाले हैं जो भी अप्लाई करते हैं इस बात पर सटीक जानकारी रखें और जब भी अप्लाई करें इन सारी बात को अगर ध्यान में रखते हुए करेंगे कोई भी गलती नहीं होगा, गलती नहीं होगा तो सिलेक्शन में किसी तरह की कोई परेशानी नहीं होगी, है ना। तो यहाँ पे लगभग मैंने सारी बातें यहाँ जो पीआरटी से रिलेटेड था उन सारी बातों को मैं यहाँ पे डिस्कस कर चुका हूँ। और
ऐसे होता है क्यों क्या क्या पूछा जाता है, तो देखिए एग्ज़ाम जो होता है यहाँ पे ऑफलाइन होता है, ठीक है। नेगेटिव मार्किंग की बात करें तो कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं है। पेपर जो होता है अढ़ाई घंटे का होता है, यानी कि 150 मिनट का होता है। रिक्रूटमेंट की बात हम करें तो ईयरली बेसिस पे आता है, लेकिन इस बार डिले हो गया है, ठीक है। इस बार जो आनी थी वैकेंसीज आपकी वो डिले हो गई है। मान के चलिए कि वैकेंसीज हर साल आती है, ठीक है। इंटरव्यू की बात करें तो यस इंटरव्यू है सभी में, पीजीटी, पीआरटी, टीजीटी में भी आपके यहाँ पे इंटरव्यू है, ठीक है। चलिए अब यहाँ पे बात करेंगे पीजीटी, पीआरटी, तो सबसे बड़ा मौका उन लोगों को बनेगा, जैसे पीआरटी वाले के लिए मौका बन सकता है। यहाँ पे पीजीटी वाले के लिए काफ़ी सारे यहाँ पे अपॉर्चुनिटी है और टीजीटी वाले बहुत सारे यहाँ पे सब्जेक्ट वाइज है वो कर सकते हैं, ठीक है। उसका तो मैं वहाँ पे लिंक या फिर जो छोटा सा वो नोटिस होगा वो मैं आपको इस वीडियो में कहीं पे मेंशन कर दूंगा, आप देख सकते हैं टीजीटी में क्या क्या पूछे जाएंगे, पीजीटी में क्या क्या पूछे जाएंगे, पीआरटी में क्या क्या पूछे जाएंगे, ठीक है। अब बात हो रहा है कि भाई पीजीटी, टीजीटी, पीआरटी की बात होगी, अब सीटेट की बात होती है भाई। तो देखिए दो तीन चीज़ें यहाँ पे समझिएगा ध्यान से। इस चीज़ को आगे बढ़ने से पहले मैं समझा देता हूँ। पहले तो आप इंटर लेवल पे फॉर्म भर सकते हैं इसको, और ग्रेजुएट लेवल पे फॉर्म भर सकते हैं ना, ग्रेजुएट लेवल पे फॉर्म भर सकते हैं, दोनों भर सकते हैं। इंटर लेवल में क्या क्या टर्म कंडीशन है, ग्रेजुएशन लेवल पे क्या कंडीशन ध्यान रखिएगा। इंटर जो पास है, जो इंटर पास है, सीनियर सेकेंडरी पास है, एटलीस्ट फिफ्टी परसेंट मार्क्स होने चाहिए, फिफ्टी परसेंट दोनों में मार्क्स होने चाहिए, ठीक है। इसमें क्या क्या होना चाहिए इंटर वाले में आपका, इंटर वाले में आपका डीएलएड की डिग्री होनी चाहिए, ठीक है, डीएलएड होना चाहिए, मीन्स कि diploma in elementary education DElEd होना चा-, होना चाहिए, ठीक है। और कितने साल का भाई, तो टू इयर्स की यहाँ पे डिप्लोमा का डिग्री होना चाहिए, ठीक है। दूसरा कि सीनियर सेकेंडरी होना चाहिए, लेकिन फोर इयर्स का जो होता है बीएलएड होना चाहिए, ठीक है, बीएलएड की डिग्री होनी चाहिए, ठीक है, ध्यान रखिएगा ये फोर इयर्स का।
इंटर मीन्स कि इंटर पास होना चाहिए फिफ्टी परसेंट, उसके बाद डी एल एड की दो ईयर्स की डिग्री होनी चाहिए और बी एल की चार साल की डिग्री होनी चाहिए। सीनियर सेकेंडरी फिफ्टी परसेंट के साथ आप डी एड भी अगर हैं तो अप्लाई कर सकते हैं, मीन्स कि डिप्लोमा इन एजुकेशन, ठीक है। चलिए, तो ये ध्यान रखिएगा क्योंकि ग्रेजुएशन का इस वीडियो में मेंशन है लेकिन इंटर का मेंशन है, तो इंटर का मैं बता दूँगा कि इंटर जो पास है और उनके पास अगर टीचर की डिग्री है, टीचर की डिग्री है, ठीक है, कोई भी नाम से हो, कोई भी नाम से, whatever name known doesn't matter, matter is कि आपके पास ये डिग्री होनी चाहिए इंटर, और कोई टीचर की सर्टिफिकेट होनी चाहिए, टीचर डिग्री की सर्टिफिकेट होनी चाहिए, दो साल की, चार साल की, बी एड, डी एल एड, ठीक है, या बी एल एड, क्लियर। अब आते हैं, अच्छा इसमें के वी एस वाले में एक और चीज़ है टर्म एंड कंडीशन की, चलो ठीक है भाई इंटर में पास हूँ, ग्रेजुएशन पास हूँ, पास हूँ, और क्या चाहिए भाई, तो सी टेट की डिग्री होनी चाहिए। किस में होनी चाहिए, तो देख लो पी जी टी वाले के लिए ज़रूरी नहीं, जो पी जी टी के लिए अप्लाई करेंगे उनको सी टेट पास होने की ज़रूरत नहीं है। पी आर टी और टी जी टी वाले ध्यान रखिएगा, पी आर टी और टी जी टी वाले के लिए ये नेसेसरी है कि सी टेट पास होना ज़रूरी है, ठीक है। पी आर टी वाले के लिए ये नेसेसरी है कि आप इसके लिए इंटर पास हैं, फिफ्टी परसेंट की डिग्री है, आपके पास बी एल एड है या फिर डी एल एड है या फिर बी एड है या डी एड है, ठीक है, ये है। और साथ ही साथ आपके पास सी टेट का वन टू फिफ्थ, ठीक है, है ना, वन टू फिफ्थ, और उसके बाद आपका जो होगा सिक्स टू एट की बात हो रही है, ठीक है। अगर ये चीज़ की डिग्री है, आपके पास सर्टिफिकेट है, तो आपको यहाँ पे मौका ही मौका है, ठीक है, आपके पास बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी यहाँ पे मिल सकती है, है ना। तो वन टू फाइव और सिक्स टू एट, तो वन टू फाइव और सिक्स टू एट में भी यहाँ पे कंडीशन है, ठीक है। टी जी टी वाले के लिए ध्यान रखिएगा six to eight, six to eight वाले मीन्स की सिक्स टू एट के क्लास में पढ़ाने के लिए आपको सी टेट की डिग्री होनी चाहिए। कौन से भाई, तो सी टेट का जो है सेकंड, ठीक है, एक होता है सी टेट वन पेपर, एक होता है सी टेट सेकंड पेपर, ठीक है। तो सी टेट आपको वन, जिसको इसमें यहाँ पे सी टेट वाले जो होंगे, सी टेट, सी टेट पहले पेपर वाले फर्स्ट, और इसमें सी टेट जो होंगे वो सेकंड पेपर वाले, ठीक है, मीन्स कि सिक्स टू एट वाले, सिक्स टू एट वाले सी टेट होंगे। तो सी टेट के बाद मैं बता रहा हूँ सी टेट वन, सी टेट टू, ध्यान रखिएगा। पी आर टी के लिए सी टेट वन जो कि वन टू फाइव क्लास के लिए होगा, यहाँ पे वन टू फाइव क्लास के लिए होगा, C TET paper two six to eight वाले के लिए होगा। अगर दोनों पास है अच्छी बात है, लेकिन जो वहाँ पे फुलफिल रिक्रूटमेंट करना है उन्हीं के अनुसार फॉर्म आप फिल करेंगे। ऐसा नहीं कि भाई टी जी टी वाले पूछेंगे कि भाई मैं सीटेट सीटेट वन पास हूँ तो क्या मैं अप्लाई कर सकता हूँ, नहीं कर सकते भाई, यहाँ पे ऑलरेडी मेंशन किया है सीटेट टू अगर आपके पास है सीटेट पेपर टू है तभी तो आप कर पाएंगे ना। पी आर टी वाले कहेंगे भाई मैं सी सीटेट पेपर टू क्लियर किया हूँ, वन नहीं हूँ तो कर सकते नहीं भाई। सीटेट पी आर टी वाले सीटेट पेपर वन और टी जी टी वाले सीटेट पेपर टू अनिवार्य है, इसके अलावा जो डिग्री है उससे कोई मतलब नहीं है, आपके पास जितना भी है उससे कोई मतलब नहीं, ठीक है।
ध्यान रखिएगा। अब चीज़ यहाँ पे देख लीजिए, एलिजिबिलिटी की बात हो रही है जिसमें B Ed, J B T, B T C वाले मीन्स कि कोई भी नेम से हैं सभी आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। दो साल, तीन साल, चार साल की जिनकी भी जो डिग्री है, ठीक है, आप अप्लाई कर सकते हैं, ठीक। तो बीएड वाले के पास एक यहाँ पे मौका बन सकता है कि जो ग्रेजुएशन है, बीएड किए हैं, उनके पास सीटेट की डिग्री है, वो अप्लाई कर सकते हैं। सीटेट होना चाहिए पीजी, पीआरटी और टीजीटी के लिए, पीजीटी के लिए नेसेसरी नहीं, ठीक है। अब कौन कौन स्टूडेंट कौन कौन स्टूडेंट अप्लाई कर सकते हैं, ध्यान रखिए। बहुत सारे अभी ऐसे कैंडिडेट जो मिलेंगे कि जो ग्रेजुएशन पास है, बहुत सारे ऐसे कैंडिडेट मिले जो बीटेक पास हैं, ठीक है, जो आपका बैचलर बैचलर इंजीनियरिंग है या बीटेक या मीन्स उस फील्ड से जो भी, अब उसमें भी बहुत सारे ब्रांच है जैसे कि इलेक्ट्रिकल है, मैकेनिकल है, इलेक्ट्रॉनिक्स है, केमिकल है, बहुत सारे उसमें भी ब्रांचेस है, तो उन कोई भी ब्रांचेस से हैं आप अप्लाई कर पाएंगे, ठीक है, पीजीटी के लिए। देखिए ग्रेजुएशन की बात कर रहे हैं, ग्रेजुएशन में फिफ्टी परसेंट है, ठीक है, क्योंकि मैं इंटर के लेवल पे मैं मेंशन कर चुका हूँ, इंटर लेवल पे मैंने मेंशन कर रखा है कि भाई इंटर में फिफ्टी परसेंट होना चाहिए, B L Ed, D L Ed और डी एड अगर है, इनमें से कोई भी है, तीन चीज़ अप्लाई कर सकते हैं। अब सुनिएगा ग्रेजुएशन वाले, ग्रेजुएशन वाले ग्रेजुएट हैं, फिफ्टी परसेंट हैं, ठीक है, अच्छी बात है, ठीक है, अच्छी बात है, अप्लाई कर सकते हैं। साथ ही साथ बी एड की डिग्री होनी चाहिए, plus C TET paper one clear होना चाहिए पी आर टी के लिए, देखिए मेंशन किया गया है। बी सी ए अगर जो कर रखे हैं, B C A and P G in the subject, means कि बी सी ए और उसी सब्जेक्ट में पी जी कर रखे हैं तो बी सी ए वाले के लिए बहुत अच्छा अपॉर्चुनिटी है। M S C computer science से कर रखे हैं उनके लिए बहुत अच्छा मौका है। एम सी ए वाले भी अप्लाई कर पाएंगे जिनका एम सी ए की डिग्री, आराम से इस फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे पी जी टी के लिए, ठीक है, ध्यान रखिएगा। बी ई और बी टेक मीन्स कि any stream and P G in the in computer, means कि बी ई और बी टेक वाले कोई भी स्ट्रीम से हो और पीजी इन कंप्यूटर, और उनका पीजी अगर कंप्यूटर से है तब भी अप्लाई कर पाएंगे। ग्रेजुएट फिफ्टी परसेंट हो, बी बी एड की डिग्री हो और सीटेट पेपर यहाँ पे टू की बात की गई, देख लीजिए यहाँ पे सीटेट पेपर टू की बात की, अगर टी जी टी है तो अप्लाई कर सकते हैं, है ना, टी जी का टी वाले। बीई और बीटेक कंप्यूटर साइंस से हैं या फिर IT से हैं, फिफ्टी परसेंट मार्क्स मार्क्स हैं उनका, अप्लाई कर सकते हैं। Bachelor degree in music, bachelor degree वाले आप सुन लीजिएगा, यहाँ पे म्यूज़िक वाले सुन लीजिएगा, यहाँ पे कुछ कोई बड़ी डिमांड नहीं किया गया है म्यूज़िक वाले के लिए, बस उनको bachelor in bachelor degree in music होनी चाहिए, बस आप इस फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे, है ना। म्यूज़िक वाले बैचलर डिग्री होनी चाहिए म्यूज़िक का, कंप्यूटर जो है मीन्स कि आपको पढ़ाने की जो है इंग्लिश मीडियम और हिंदी मीडियम में आपके पास वो क्षमता है, कंप्यूटर की डिग्री है, आप आराम से अप्लाई कर पाएंगे, ठीक है। चलिए कंप्यूटर की डिग्री मीन्स कि डी से छोटे से डिप्लोमा जैसे कोई कोर्स, छोटे मोटे कोर्स कर रखे हो, बस डिज़ायरेबल है, मैंडेटरी नहीं है। मास्टर डिग्री वाले यहाँ पे ध्यान रखिएगा फिफ्टी परसेंट होने चाहिए, बी एड की डिग्री होना चाहिए, C TET not necessary master degree वाले ध्यान रखिएगा, ठीक है। मास्टर डिग्री वाला कहने का मतलब यहाँ पे पीजीटी की बात हो रही है, पीजीटी में ये चीज़ ज़रूरी नहीं है, है ना।
तो मैं बार बार कहा कि पीजीटी के लिए ज़रूरी नहीं है सीटेट। सीटेट वन और सीटेट टू वाले पेपर किन के लिए, सीटेट वन और सीटेट टू वाले जो पेपर किन के लिए है, पीआरटी और टीजीटी के लिए बस, ठीक है। पीजीटी वाले के लिए, पीजीटी वाले अप्लाई कर सकते हैं, MCA, MSc, BCA, BE, BTech, ठीक है। चलिए यहाँ पे मेंशन भी किया गया भाई CTET paper one two five PRT के लिए, CTET paper two six to eight TGT के लिए, ठीक है। अगर बात करें कंप्यूटर नॉलेज का, डिजायरेबल है, कोई सर्टिफिकेट हो या ना हो, बस आपके पास वो डिग्री होनी चाहिए। अब आते हैं यहाँ पे चीज़ें देखते हैं भाई क्या डेढ़ सौ मार्क्स में क्या क्या पूछे जाएंगे। एक तो कॉमन सब्जेक्ट होता है, एक स्पेसिफिक सब्जेक्ट होता है, ठीक है। एक कॉमन सब्जेक्ट होगा, एक स्पेसिफिक सब्जेक्ट होगा। अब कॉमन सब्जेक्ट में क्या पूछे जाएंगे, स्पेसिफिक सब्जेक्ट में क्या क्या पूछे जाएंगे, ध्यान दीजिए यहाँ पे। तो सबसे पहले अगर हम बात कर लें यहाँ पे स्पेसिफिक सब्जेक्ट में, ठीक है, तो यहाँ पे आपको अस्सी नंबर यहाँ से पूछा जाएगा और ये सत्तर नंबर का यहाँ से पूछा जाएगा। स्पेसिफिक सब्जेक्ट में आपका इंग्लिश रहता है, हिंदी होता है, ईवीएस होता है, मैथ्स होता है। कॉमन सब्जेक्ट में जैसे कि अगर हम बात करें कि पेडागॉगी की बात करते हैं, रीजनिंग की बात करते हैं, ठीक है, इंग्लिश हिंदी की बात करते हैं, कंप्यूटर की बात करते हैं। मीन्स कि इंग्लिश पेडागॉगी हो गया, हिंदी पेडागॉगी हो गया, रीजनिंग हो गया, ठीक है। मीन्स कि चाइल्ड डेवलपमेंट से रिलेटेड जितने भी चीज़ें होंगी इसमें पूछे जाएंगे, कंप्यूटर से क्वेश्चन रहेंगे ही रहेंगे। कुल मिलाकर डेढ़ सौ मार्क्स के लिए पेपर होंगे, ठीक है। पीआरटी या पीजीटी की बात हो रही है यहाँ पे। चलिए अब हम यहाँ पे बात करते हैं यहाँ पे फिर से, अच्छा पीआरटी की बात हो गई। अब आते हैं यहाँ पे पीजीटी में देख लीजिए, जो यहाँ पे रीजनिंग की बात हो रही है, रीजनिंग में क्या क्या पूछा जाएगा भाई, ठीक है। यहाँ पे रीजनिंग में क्या क्या पूछा जाएगा। अच्छा यहाँ पे बात हो रही थी टीजीटी का है, ठीक है, ये ये चीज़ यहाँ कर लीजिए, ये टीजीटी की है, ध्यान रखिए, टीजीटी वाले ध्यान रखिएगा। रीजनिंग में क्या क्या पूछा जाएगा, ठीक है, रीजनिंग में क्या क्या पूछा जाएगा, जीके जीए में क्या क्या पूछा जाएगा, टीचिंग पेडागॉगी में क्या पूछा जाएगा, इंग्लिश हिंदी पेडागॉगी में क्या पूछा जाएगा। यहाँ पे देख लीजिए चालीस नंबर का आपका रीजनिंग से रहेगा, चालीस में आपके जीके करंट अफेयर्स के क्वेश्चन रहेंगे, चालीस चालीस आपके यहाँ पे अस्सी हो गए। फिर यहाँ पे टीचिंग पेडागॉगी में चालीस में मिलाकर हो गया एक सौ बीस मार्क्स हो गए, और यहाँ पे पंद्रह पंद्रह का जो हो गए तीस, जो कि कुल मिला के डेढ़ सौ मार्क्स के हो गए, ठीक है, टोटल डेढ़ सौ मार्क्स होंगे, हो गए, है ना। इंग्लिश हिंदी पंद्रह पंद्रह के मार्क्स के हो गए, क्लियर। तो इस तरह से आप यहाँ पे टीजीटी का यहाँ सब्जेक्ट देख सकते हैं। टीजीटी में आपको यहाँ पर कुल मिलाकर डेढ़ सौ मार्क्स के यहाँ पे सवाल रहेंगे, reasoning, GK, CA, teaching pedagogy और इंग्लिश हिंदी। अभी तो पीआरटी का बात हो गया था, ठीक है, पीआरटी की बात हो गई थी, ऊपर में मेंशन किया गया था, यहाँ पे पीआरटी देख सकते हैं, पीआरटी की बात हो रही थी, ठीक है, पीजीटी को यहाँ पे काट लिया, अभी पीआरटी की बात हो रही है, पीआरटी हो गया। अब इसके यहाँ यहाँ पे देख लेते हैं, ये था टीजीटी, यहाँ पे टाइपिंग मिस्टेक है, टीजीटी यहाँ पे कर लेंगे, टीजीटी वाले, ठीक है। रहा बात पीजीटी की, तो पीजीटी का सिलेबस में भी मैं बताऊंगा, ध्यान से देखिएगा नेक्स्ट वीडियो में, ठीक है। अब देखते हैं, बात करें एलिजिबिलिटी पीआरटी। पीआरटी में अभी मैंने बताया था भाई फिफ्टी परसेंट होने चाहिए, बीएड होने चाहिए, सीटेट पेपर वन होना चाहिए, computers competence to teach through through English and Hindi medium ठीक है, बात करते हैं पीआरटी म्यूजिक के बारे की बात करते हैं तो बैचलर डिग्री इन म्यूजिक होना चाहिए, competition, competition competence to teach through English and Hindi medium. ठीक है, अब आते हैं यहाँ पे टीजीटी की बात करते हैं तो बस ग्रेजुएशन फिफ्टी परसेंट होना चाहिए, बीएड की डिग्री होनी चाहिए और सीटेट पेपर टू क्लियर होने चाहिए, है ना। चलिए पीजीटी की बात करें तो मास्टर डिग्री फिफ्टी परसेंट होना चाहिए, बीएड होना चाहिए, competence to teach through English और हिंदी मीडियम होना चाहिए। चलिए यहाँ तो, तो बात समझ में आ गया भाई कि ये वैकेंसीज आने वाली है, सात हज़ार के आसपास में पोस्ट आने हैं। पीजीटी, टीजीटी और पीआरटी की बात हुई, लाइब्रेरी साइंस की लाइब्रेरी की भी बात होगी, ठीक है, लाइब्रेरी साइंस की बात होगी, नेक्स्ट वीडियो में मेंशन होगा। तो थोड़े से यहाँ पे एक चीज़ नोट कर लीजिएगा, इंपॉर्टेंट है कि पीआरटी, ठीक है, पीआरटी, टीजीटी और आपका यहाँ पे हो गया पीआरटी, पीजीटी, ठीक है। यहाँ पे एज को लेकर बहुत सारे इशू होते हैं कि भाई एज क्या क्या है। तो जो मैक्सिमम एज होगा टी पीआरटी का, ध्यान से सुन लीजिएगा, मैक्सिमम एज होगा थर्टी ईयर्स, ठीक है, मैक्सिमम एज होगा, एज की बात हो रही है, ठीक है, एज की बात हो रही है, मैक्सिमम एज थर्टी ईयर्स होगा पीआरटी के लिए। पीजीटी की बात करते हैं तो फोर्टी ईयर्स होगा, टीजीटी की बात करें तो थर्टी फाइव ईयर्स होगा, ठीक है। अच्छा, अब रिजर्वेशन में छूट क्या क्या मिलेगा, ध्यान दीजिएगा। रिजर्वेशन में छूट किनको किनको मिलेगा, तो एससी वाले जो होंगे, एससी एसटी वाले फाइव इयर्स की छूट मिलेगी, ओबीसी वाले होंगे उनको थ्री इयर्स की छूट मिलेगी, ठीक है, फाइव इयर्स थ्री इयर्स की छूट मिलेगी। अच्छा, अब यहाँ पे बात करेंगे वुमेन, वुमेन की बात कर रहे हैं तो ऑल की बात करें, ऑल कैटेगरी की बात हो रही है, सभी कैटेगरी, चाहे वो एससी हो, ओबीसी हो, जनरल हो, सभी को यहाँ पे टेन इयर्स का छूट मिलेगा, दस साल की, जिनकी मैक्सिमम एज में जो है उसके अलावा दस साल का छूट। किन्हीं का अगर मान लीजिए कि बत्तीस साल हो चुका है तो उनको यहाँ से दस साल के रिजर्वेशन मिल सकता है, रिजर्वेशन छूट के हिसाब से दस साल एक्स्ट्रा। मान लीजिए जिनका फोर्टी, सॉरी जिनका फोर्टी हो गया, क्या फॉर्म को अप्लाई नहीं कर पाएंगे क्योंकि मैक्सिमम एज तो यहाँ पे लिखा गया है फोर्टी, ठीक है, जिनका फोर्टी या फोर्टी टू हो चुका है तो, तो नहीं दे पाएंगे ना, लेकिन यहाँ पे रिजर्वेशन छूट टेन ईयर्स का उनको छूट मिलेगा। जिनका फोर्टी फोर ईयर्स भी है वो भी अप्लाई करेंगे, फोर्टी फाइव है वो भी अप्लाई कर पाएंगे। तो बहुत एज तक इसमें अपॉर्चुनिटी मिलता है, इसलिए ये फील्ड काफ़ी उन लोगों के लिए अच्छे जिनके एज क्रॉस कर चुके हैं, उनके लिए बहुत अच्छा अपॉर्चुनिटी भाई, ध्यान रखिएगा, है ना। हालांकि इस वीडियो में मेंशन इस चीज़ की रहेगी लिंक। अब देखिए यहाँ पे कुछ कट ऑफ के बारे में बात कर लेते हैं, प्रीवियस के कट ऑफ की बात कर लेते हैं, ठीक है, कि भाई कौन कौन सब्जेक्ट में क्या क्या पीजीटी पीआरटी में क्या क्या जाते हैं, लाइब्रेरियन जो होता है उसमें क्या कट ऑफ रहता है। तो देखिए यहाँ सबसे पहले हम लाइब्रेरी की बात करते हैं, लाइब्रेरियन की, है ना। तो लाइब्रेरी में जो होता है यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे one hundred five marks, one hundred five जो है कट ऑफ गए हैं जनरल के, ओबीसी के वन हंड्रेड फोर, एससी के नाइन्टी एट, एसटी के एटी नाइन, है ना। वही बात कर रहे हैं पीआरटी का, देख सकते हैं कि आप म्यूजिक टीचर वाले की बात कर रहे हैं, नाइन्टी सेवन जनरल का, ओबीसी ninety two, SC ninety three, ST sixty six, ठीक है।
अब देख लीजिए उसी तरह पीजीटी का बहुत सारे यहाँ पे आप देख सकते हैं मेंशन किया गया है। पीजीटी का जितना भी सब्जेक्ट है, इंग्लिश है, हिंदी है, फिजिक्स है, केमिस्ट्री है, मैथ्स है, biology, history, geography, economics, commerce, computer science, ठीक है। फिर फिजिकल एंड यहाँ पे हेल्थ एजुकेशन वाले भी देख सकते हैं, ठीक है, आर्ट एजुकेशन वाले भी देख सकते हैं, ठीक। तो इस तरह से काफ़ी सारे यहाँ पे मेंशन किया गया है। सभी का कट ऑफ आप यहाँ पे हो सकता है तो आप स्क्रीनशॉट ले लें, क्योंकि सारी को बताना कोई यहाँ पे ज़रूरी नहीं है, ठीक है। सभी चीज़ का मैं यहाँ पे मेंशन कर रहा है, यहाँ पे स्क्रीनशॉट ले लें और उसके बाद आप देख लें कि किस सब्जेक्ट में क्या क्या कट ऑफ गए थे, ठीक है। प्रीवियस ईयर की बात करें, यहाँ पे टीजीटी की बात करें, हिंदी और है यहाँ पे Hindi, maths, science, social studies, English, Sanskrit, ठीक है। बहुत सारे कैंडिडेट संस्कृत के बारे में पूछे थे भाई, हाँ संस्कृत के भी यहाँ पे मेंशन है, संस्कृत भी यहाँ पे सब्जेक्ट में आते हैं, ठीक है। और फिर पीआरटी वाले यहाँ पे देख सकते हैं, ठीक है। तो ये प्रीवियस ईयर की बात।